नाज़रीन आदाब। निज़ामत फ़ासिलाती तालीम मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के तालीमी प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। आज के इस तालीमी प्रोग्राम में एम ए उर्दू साल अव्वल के तलबा के लिए Bahmani Daur mein Urdu Adab मौजू पर सबक़ पेश किया जा रहा है। सबसे पहले हम बहमनी दौर के सियासी, समाजी और तहज़ीबी पस मंज़र के बारे में बताएंगे। जैसा कि आप जानते हैं, उर्दू ज़ुबान का आगाज़ शुमाली हिंद में हुआ। वहाँ दो तीन सौ साल तक नशोनुमा पाने के बाद उसने दक्कन का रुख़ किया। सियासी हालात और वाक़यात की वजह से वो दक्कन पहुँची। अलाउद्दीन खिलजी की सियासी हिकमत अमली की वजह से उर्दू ज़ुबान को दक्कन में फलने फूलने का मौका मिला। अलाउद्दीन ने बारह सौ सत्तानवे ईस्वी में गुजरात को फ़तह करके अपनी सल्तनत का हिस्सा बना लिया। गुजरात कोई सौ साल तक सल्तनत दिल्ली का हिस्सा बना रहा। गुजरात फ़तह करने के बाद तेरह सौ दस ईस्वी में अलाउद्दीन ने दक्कन और मालवा पर हमला करके उन्हें भी फ़तह कर लिया। चूँकि ये इलाक़े दिल्ली से काफ़ी दूर थे, इसलिए यहाँ मौसर तौर पर हुक्मरानी करने के लिए गुजरात, दक्कन और मालवा के इलाक़ों को अलाउद्दीन ने सौ सौ मवाज़ियात में तक़सीम कर दिया और हर मौज़ू पर एक एक अफसर मुक़र्रर कर दिया, जो अमीर सद्दा कहलाता था। अमीरान सद्दा यहाँ के बेताज बादशाह हुआ करते थे। मालगुजारी वसूल करने से लेकर यहाँ का हर छोटा बड़ा इंतज़ाम इन्हीं के सिपुर्द होता था। चूँकि इंतज़ामी उमूर की अंजाम दही के लिए इन्हें मुस्तकिल तौर पर यहीं रहना होता था, इसलिए वो अपने अहल अयाल और मुतल्लिक़ीन को भी साथ ले आते थे। दक्कन और गुजराती को इन्होंने अपना वतन बना लिया था। अमीरान सद्दा दक्कन आने से पहले शुमाली हिंद में आबाद थे और वहाँ उनके आबा अजदाद सदियों से बसे हुए थे, इसलिए दरबार और सरकार से हटकर उर्दू या हिंदवी ही से अपना काम निकालते थे। जब गुजरात और दक्कन में उन्होंने सुकूनत इख्तियार कर ली तो इसी ज़ुबान से अपना रोज़मर्रा का काम निकालने लगे। यही ज़ुबान राब्ते की ज़ुबान बन गई थी। मोहम्मद तुग़लक़ के एक और तारीख़ी इक़दाम ने उर्दू को दक्कन में मुस्तहकम करने में बड़ा अहम हिस्सा अदा किया।
दिल्ली से दक्कन की दूरी का अंदाज़ा खिलजी को भी था। इसी वजह से उसने अमीरान सद्दा को मुकर्रर किया था। मोहम्मद तुगलक इंतहा पसंद बादशाह था। उसने ये अंदाज़ा कर लिया था कि ख़ुद अमीरान सद्दा भी इसके काबू से निकल सकते हैं। दक्कन पर अपनी गिरफ्त को मजबूत तरीन बनाने के लिए इसने ख़ुद पाए तख्त को दिल्ली से दौलताबाद मुंतकिल कर दिया और इस इंतकाल मकानी पर इंतहा पसंदी से काम लिया कि दिल्ली में एक इंसान भी नहीं रहा। इस तरह तेरह सौ सत्ताईस ईस्वी में दिल्ली की सारी आबादी दौलताबाद मुंतकिल हो गई। इस सारे अमल से दक्कनी ज़ुबान को और क़ुव्वत के साथ फलने फूलने और फ़रोग़ पाने का मौका मिल गया। बाद में तुगलक ने दक्कन से फिर दिल्ली को पायतख्त बनाया तो बेशुमार लोग दक्कन ही में रह गए और अमीरान सद्दा के ज़ेर साया आ गए, जिसका नतीजा ये हुआ कि अमीरान सद्दा ज़्यादा ताकतवर हो गए। इसलिए मोहम्मद तुगलक के आखिरी ज़माने में तमाम अमीरान सद्दा ने मुत्तहिद होकर बगावत कर दी और ख़ुद मुख्तारी का ऐलान कर दिया और अपने में से एक को बादशाह बना दिया। तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में यूँ अज़ीमुश्शान बहमनी सल्तनत की बुनियाद पड़ी। बहमनी ख़ानदान का पहला बादशाह अलाउद्दीन हसन शाह बहमनी था। बहमनी अहद हुकूमत तेरह सौ पचास ईस्वी से शुरू होकर पंद्रह सौ पच्चीस ईस्वी पर ख़त्म होता है। अब हम Bahmani Daur mein Urdu के फ़रोग़ के असबाब के बारे में मालूमात फ़राहम करेंगे। बहमनी अहद में उर्दू ज़ुबान और अदब को जो गैर मामूली फ़रोग़ हासिल हुआ, उसके कई असबाब थे। क़दीम उर्दू या दक्कनी जो राब्ते की ज़ुबान बनी, उसकी सबसे अहम और बड़ी वजह ये थी कि दक्कन में द्राविड़ी ख़ानदान की ज़ुबानें कई थीं, जैसे तेलुगु, कन्नड़ी, मलयालम और तमिल। ये ज़ुबानें हिंद आर्य ज़ुबानों से इतनी अलग और मुख्तलिफ़ थीं कि इनमें से कोई भी ज़ुबान बुनियादी ज़ुबान नहीं बन सकती थी। इसी वजह से क़दीम उर्दू, जिसको बोलते हुए खिलजी और तुगलक के ज़माने में दक्कन के हाकिम मुकर्रर हुए, उन्होंने इसी को राब्ते की ज़ुबान बनाया। इसके अलावा क़दीम उर्दू यानी दक्कनी को जो सरकारी और दरबारी सरपरस्ती हासिल हुई, उसका अहम सबब सियासी था। जिस तरह आज़ाद मुल्क अपनी पहचान और शिनाख्त बनाते हैं, बिल्कुल उसी तरह बहमनी सल्तनत ने भी अपनी शिनाख्त बनाने के लिए मुग़लिया सल्तनत से इख्तिलाफ़ किया, जहाँ झंडा और सिक्का लाज़मी तौर पर अलग हुए और दूसरी बहुत सी चीज़ों में इख्तिलाफ़ हुआ। वहीं ज़ुबान के सिलसिले में भी मुग़लिया सल्तनत से बहमनी सल्तनत ने अपने आप को अलग किया। मुग़लिया सल्तनत में फ़ारसी ना सिर्फ सरकारी और दरबारी ज़ुबान थी, बल्कि इल्मी और अदबी अगराज़ के लिए भी सिर्फ फ़ारसी ही इस्तेमाल होती थी।
हद ये कि उर्दू के बड़े शायर भी शायरी के सिवा जब कोई इल्मी और अदबी काम अंजाम देते थे तो वो फ़ारसी ही इस्तेमाल करते थे। मीर मुसफ़ी, मीर हसन, क़ायम चांदपुरी और उस ज़माने के तमाम दूसरे शायरों ने जब उर्दू शोरा का तज़किरा लिखा तो फ़ारसी ही में लिखा। बहमनी अहद में क़दीम उर्दू या दकनी पर ज़्यादा तवज्जो दी गई। कई अहम दकनी शायर इस दौर में मिलते हैं। Bahmani Daur में जो नई तहज़ीब और नई लिसानी रिवायात क़ायम हुई, उसके ताल्लुक़ से प्रोफेसर अब्दुल क़ादिर सरवरी उर्दू की अदबी तारीख़ में लिखते हैं, तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में अलाउद्दीन हसन बहमन शाह ने ख़ुद मुख्तार हुकूमत क़ायम कर ली। पहले पहल इसका पायतख्त दौलताबाद था, लेकिन जल्द ही उसने गुलबर्गा पायतख्त बनाया और उसका नाम हसनाबाद रखा। बहमनी ख़ानदान के कुल अठारह हुक्मरान हुए। इनमें बड़े काबिल और इल्म दोस्त बादशाह गुज़रे हैं, जिन्होंने दक्कन में नई तहज़ीबी रिवायात को तरक्की दी और नई अदबी और लिसानी रिवायात की बुनियाद रखी। अलाउद्दीन खिलजी के दक्कन फ़तह करने से पहले भी कई बुज़ुर्ग दक्कन आए थे, जिन्होंने बड़ी खामोशी के साथ नई तहज़ीब और नई लिसानी रिवायात को फ़रोग़ देने में बड़ा हिस्सा अदा किया। दक्कन में खिलजी के आने से पहले जिन बुज़ुर्गों के नाम मिलते हैं उनमें हाजी रूमी, सैयद शाह मोमिन, बाबा सैयद मज़हर आलम, शाह जलालुद्दीन गंजरवां, सैयद अहमद कबीर हयात खलंदर, बाबा शरफुद्दीन और बाबा शिहाबुद्दीन ख़ास तौर पर क़ाबिल ज़िक्र हैं। बुज़ुर्गान दीन के मलफ़ूज़ात जो हम तक पहुँचे हैं उनसे मालूम होता है कि उनकी ज़ुबान पर हिंदुस्तानी ज़ुबानों के मुख्तलिफ़ असरात पड़ रहे थे। इनकी ज़ुबान को किसी एक ज़ुबान तक महदूद नहीं किया जा सकता। जमील जालिबी ने शाह बुरहानुद्दीन गरीब, ज़ैनुद्दीन खुल्दाबादी, शाह कोचक वली के मलफ़ूज़ात के बारे में कहा है, ये जुमले ना खालिस पंजाबी हैं और ना खालिस सिंधी। सराइकी उर्दू में मुख्तलिफ़ ज़ुबानों के असरात इनमें मिले जुले नज़र आ रहे हैं। बहमनी अहद के इब्तिदाई ज़माने यानी मोहम्मद शाह के अहद में कई रूहानी पेशवा, सूफिया और बुज़ुर्ग गुलबर्गे में थे। वो अवाम की इस्लाह करते, बादशाह को राह रास्त दिखाते और उर्दू ज़ुबान की तरवीज व इशाअत करते थे। इसके बारे में प्रोफेसर अब्दुल क़ादिर सरवरी उर्दू की अदबी तारीख़ में लिखते हैं, अवाम हत्ता के बादशाहों के अखलाक़ व आदात पर नज़र रखते और जब ज़रूरत पड़ती उसकी इस्लाह की कोशिश करते। हज़रत ज़ैनुद्दीन के कहने से मोहम्मद शाह ने शराब पीना छोड़ दिया था और हुदूद सल्तनत में शराब की दुकानें बंद करा दी थीं। हज़रत ज़ैनुद्दीन का काम भी अवाम को रुश्द व हिदायत करना था और वो दक्कन के लोगों को पुरानी उर्दू ही में अहकाम दीन समझाते थे। मोहम्मद शाह के बाद उसका बड़ा बेटा मुजाहिद शाह और उसके बाद अलाउद्दीन का दूसरा बेटा दाऊद शाह तख्त नशीन हुए।
उस ज़माने में उमरा की कश्मकश की वजह से सल्तनत का सुकून मुतासिर हो गया था। बाद में मोहम्मद शाह सानी जब तख्त नशीन हुआ तो शोरिशें कम हो गईं और सुकून बहाल हुआ। मोहम्मद शाह सानी ने भी उलमा और शोहरा को अपने दरबार में मदऊ किया। फ़ारसी के शोहरा आफाक शायर हाफिज़ को भी मोहम्मद शाह ने मदऊ किया था, लेकिन वो नहीं आए। मोहम्मद शाह ख़ुद भी फ़ारसी का शायर था। मोहम्मद शाह के इंतकाल के बाद फिर सल्तनत में बेचैनी पैदा हो गई और इक़्तिदार के लिए रसाकसी शुरू हो गई, जिसकी वजह से एक साल के अंदर दो बादशाह ग़ियासुद्दीन और शम्सुद्दीन तख्त पर बिठाए भी गए और उतारे भी गए। अलबत्ता फ़िरोज़ शाह की तख्त नशीनी के बाद ये हंगामे ख़त्म हो गए। फ़िरोज़ शाह बहमनी ख़ानदान का आठवां बादशाह था। उसके अहद में सल्तनत अपनी तहज़ीब, इल्म फ़न और शान शौकत के एतबार से उरूज पर पहुँच गई। फ़िरोज़ शाह इल्म अदब की दिल से कद्र करता था, इसलिए उसके दरबार में उलमा सूफिया जमा थे। फ़िरोज़ शाह के अहद की एक खुसूसियत ये रही कि हज़रत मोहम्मद हुसैनी गेसुदराज़ रहमतुल्लाह अलैह गुलबर्गे में रौनक अफरोज़ हुए। आपने यहाँ भी रुश्द हिदायत का सिलसिला जारी रखा। आप फ़ारसी के साथ कभी कभी उर्दू में भी दर्स दिया करते थे। आपसे कई तसानीफ़ उर्दू की मंसूब की जाती हैं। मिराजुल आशिकीन भी आपसे मंसूब की जाती थी, लेकिन बाद की तहक़ीक़ से साबित हुआ कि ये आपकी तसनीफ़ नहीं है। इसके अलावा शिकारनामा, तमसीलनामा, खुलासा तौहीद और तिलावतुल वजूद आपके नाम से मंसूब हैं। आपने औरतों के लिए भी एक छोटी सी नज़्म चक्की नामा लिखी थी। फ़िरोज़ शाह के बाद अहमद शाह तख्त नशीन हुआ। उसको भी बुज़ुर्गान दीन पर एतमाद था और उनके साथ बेहद इज़्ज़त व एहतराम से पेश आता था। फ़िरोज़ शाह के बाद अहमद ख़ां बहमनी सल्तनत के ताज तख्त का वारिस बना। उसने अपना पाए तख्त गुलबर्गे से बीदर मुंतकिल किया। बीदर में जो उसने आलीशान महल और इमारतें बनाई थीं, वो फ़न तामीर का आला नमूना थीं। इसके ज़माने में कई ईरानी शायर बीदर के दरबार में आए। फ़ारसी के शायर आज़री को अहमद शाह ने मलिक शोरा बनाया था। आज़री दखनी में भी शायरी करता था और उसने बहमन नामे के नाम से बहमनी सलातीन की मंजूम तारीख़ लिखी थी। अहमद शाह का जानशीन अलाउद्दीन सानी था। उसके अहद में कई उलमा और फ़ुज़ला मौजूद थे। हज़रत गेसुदराज़ रहमतुल्लाह अलैह का इसी के अहद में इंतकाल हुआ। उसके दौर में इल्मी और फ़न्नी तरक्की जारी रही। उसने खुमारबाजी और मैनोशी को ममनू करार दिया था। अलाउद्दीन सानी के बाद हुमायूं शाह, जिसे ज़ालिम का लक़ब मिला था, तख्त नशीन हुआ। जो उलमा हुमायूं के तख्त नशीन होने के मुखालिफ थे, जब हुमायूं तख्त ताज हासिल करने में कामयाब हो गया तो उनको चुन चुन कर कत्ल करने लगा।
उसके बावजूद उसके अहद में कई आलिम और शायर रहे हैं। शाह ताहिर अस्तराबादी और मुल्ला मोहम्मद तकी नज़ीरी उसके ज़माने के फ़ारसी के मशहूर शायर गुज़रे हैं। नज़ीरी दखनी में भी शेर कहता था। महमूद गावां तिजारत की गर्ज़ से बीदर आए। हुमायूं उसकी सलाहियतों से मुतासिर होकर उसे अपने लश्कर का सालार बना दिया। हुमायूं के बाद उसका आठ साला बेटा अहमद शाह सालिस तख्त नशीन हुआ, लेकिन सल्तनत का कारोबार उसकी वालिदा माजिदा ने संभाल लिया। इस खातून ने बड़ी काबिलियत के साथ सल्तनत पर हुक्मरानी की। अहमद शाह के बाद मोहम्मद शाह लश्करी ने हुकूमत की बागडोर संभाली। उसके अहद हुकूमत में महमूद गावां ने बहुत उरूज हासिल किया। उसने उलमा और फ़ुज़ला की सरपरस्ती की। एक बहुत बड़ा मदरसा क़ायम किया जो आज भी बीदर में मौजूद है। इस मदरसे का एक बहुत बड़ा कुतुब खाना भी था। मोहम्मद शाह ने यूसुफ आदिल ख़ां को सिपह सालार बना दिया था, जिसने बाद में आदिल शाही हुकूमत क़ायम की। बाद में बाहर से आए हुए लोगों को आफाकी कहा जाने लगा। जब आफाकियों और दखनियों में पुरतशद्दुद झगड़े शुरू हुए तो इन झगड़ों में महमूद गावां को कत्ल कर दिया गया। उसके बाद मोहम्मद शाह लश्करी का इंतकाल हुआ। मोहम्मद शाह बहमनी सल्तनत का आखिरी अज़ीमुशान बादशाह था। मोहम्मद शाह के जानशीनों में महमूद शाह, अहमद शाह राबे, अलाउद्दीन, वलीउल्लाह और कलीमुल्लाह का ज़माना बड़ा ही पुराशोब रहा है। महमूद शाह ने छब्बीस साल तक हुकूमत की, लेकिन आपसी नाचाकी और दखनियों और आफाकियों के झगड़ों ने सल्तनत की चूल चूल ढीली कर दी, जिसका नतीजा ये हुआ कि बहमनी दौर के सूबेदारों ने एक के बाद एक ख़ुद मुख्तारी का ऐलान कर दिया और बहमनी सल्तनत पांच सल्तनतों में बट गई। और ये अजीम सल्तनत जो तेरह सौ पचास ईस्वी में क़ायम हुई थी, पंद्रह सौ पच्चीस ईस्वी में ख़त्म हो गई। अब हम बहमनी दौर के इल्मी और अदबी कारनामों से आपको वाकिफ़ करवाएंगे। अब तक की तहक़ीक़ के मुताबिक दखनी उर्दू की क़दीम तरीन मसनवी कदम राव पदम राव है। एक ज़माने तक मेराजुल आशिक़ीन को उर्दू की पहली तसनीफ़ समझा जाता था और ये ख्वाजा बंदे नवाज़ गेसुदराज़ रहमतुल्लाह अलैह से मंसूब की जाती थी, लेकिन डॉक्टर हफीज़ ख़तील ने मेराजुल आशिक़ीन का मुसन्निफ़ के उन्वान से जो किताब लिखी है उसमें मुदल्लिल अंदाज़ में उन्होंने साबित कर दिया है कि मेराजुल आशिक़ीन ना तो हज़रत गेसुदराज़ रहमतुल्लाह अलैह की तसनीफ़ है, ना उनके ज़माने में लिखी गई है, बल्कि उनके ज़माने के तकरीबन 200 साल के बाद मखदूम शाह हुसैनी ने इसको लिखा है। और इस तरह मेराजुल आशिक़ीन को उर्दू क़दीम या दखनी की पहली तसनीफ़ नहीं कहा जा सकता। मज़कूरा तहक़ीक़ के बाद फ़ख़रुद्दीन निज़ामी की मसनवी कदम राव पदम राव उर्दू की क़दीम तरीन तसनीफ़ क़रार पाती है।
ये मसनवी अहमद शाह वली बहमनी के अहद में लिखी गई। अहमद शाह का ज़माना 825 ता 838 हिजरी मुताबिक 1421 ता 1434 ईस्वी रहा है। अहमद शाह के दौर की तसनीफ़ होने की दाखिली शहादत ख़ुद मसनवी में मौजूद है। निज़ामी ने लिखा है, शहंशाह बड़ा शाह अहमद कुंवार, परितपाल संसार करदार आधार, धनी ताज का कौन राजा अभंग, कुंवर शाह का शाह अहमद भजंग। मसनवी में बार बार मुसन्निफ़ ने अपना नाम फ़खरुद्दीन निज़ामी लिखा है। मसनवी का नाम क्या था इसका पता नहीं चलता, क्योंकि इब्तिदाई वरक़ और बीच के कई औराक़ के अलावा आखिर के हिस्से में इस मसनवी का नाम नहीं मिलता। चूँकि मसनवी की कहानी कदम राव पदम राव के किरदारों पर उस्तवार हुई है, इसलिए मौलवी नसीरुद्दीन हाशमी ने इस मसनवी का नाम कदम राव पदम राव रख दिया है। बाद में जमील जालिबी ने इसे मुरत्तिब किया और इसी नाम से शाये भी कर दिया है। ऐसा मालूम होता है कि मसनवी कदम राव पदम राव का क़िस्सा किसी मशहूर हिंदुस्तानी कहानी से माख़ूज़ है और इस मसनवी की ज़ुबान बेहद मुश्किल है, इसको समझना भी बहुत मुश्किल है। इस मसनवी की क़दामत के बावजूद इसमें जो खूबियाँ मिलती हैं, इसके ताल्लुक़ से जमील जालिबी लिखते हैं, मसनवी कदम राव पदम राव साढ़े पाँच सौ साल से ज़्यादा पुरानी मसनवी है और उर्दू अदब के अव्वलीन रिवायत की नुमाइंदा है। जिस कसरत से इसमें ज़रबुल अमसाल और मुहावरे इस्तेमाल हुए हैं, वो इस बात का सबूत हैं कि ये ज़ुबान सदियों पुरानी है, जो सैकड़ों साल की मुसाफत तय करके अपने इर्तिक़ा की मुख्तलिफ़ मंजिलों से गुज़र कर अदबी सतह पर इस्तेमाल में आने के लायक बनी है। संस्कृत अल्फाज के इस्तेमाल के अलावा जहाँ तक बयान की चुस्ती और रचावट का ताल्लुक़ है, वो कदम राव पदम राव में मौजूद है। यहाँ बयान में बेजा फैलाव का भी एहसास नहीं होता, बल्कि बात को इख्तिसार के साथ बयान करने का अमल मिलता है। मसनवी में इस्तेमाल होने वाली ज़रबुल अमसाल में से शायद ही कोई ऐसी हो जो आज भी उर्दू ज़ुबान के सरमाए में शामिल ना हो। मीराजी शमसुल उशाख बहमनी अहद के एक अहम शायर और बुज़ुर्ग हैं। मीराजी ऐन जवानी में दुनियावी ताल्लुक़ात तर करके राह खुदा में निकल गए थे। वो बैतुल्लाह में क़याम के बाद मदीना मुनव्वरा में कोई बारह साल रहे। वो ऐसे ख़ानदान के बानी थे जिसने सदियों तक अर्ज़ दक्कन में रुश्द हिदायत का काम अंजाम दिया। मीराजी का ज़माना चौदह सौ छियानवे ईस्वी का है। ये वो ज़माना था जब बहमनी सल्तनत तवाइफ़ुल मुल्की का शिकार हो चुकी थी और रुबज़वाल थी। चौदह सौ नब्बे ईस्वी में आदिल शाही हुकूमत अपनी आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी का ऐलान कर चुकी थी।
बीदर की बुरिदशाही सल्तनत और बरार में इमाशाही सल्तनत चौदह सौ सतासी ईस्वी में ख़ुद मुख्तारी का ऐलान कर चुकी थी। इन हालात में हर तरफ बेइत्मीनानी थी। मीरान जी की तसानीफ़ इसी ज़माने में सामने आई और अल्लाह की तरफ रुजू होकर सुकून पाने का तरीक़ा बताती रहीं। इनकी तमाम तसानीफ़ का मौजू तसव्वुफ़ और अखलाक़ी तालीम है। इनकी चार किताबें मिलती हैं: खुशनामा, खुशनग़्ज़, शहादतुत तहक़ीक़, मग़ज़ मरग़ूब। खुशनामा एक सौ सत्तर अशार पर मुश्तमिल नज़्म है। इसमें एक नेक सीरत लड़की खुश को पेश किया गया है। इसकी बेहतरीन सिफ़ात की वजह से सभी इसे मोहब्बत करते थे और इज़्ज़त भी करते थे, लेकिन वो सिर्फ सत्रह साल की हुई थी कि अल्लाह ने उसको अपने पास बुला लिया। इतनी कम उम्री में खुश का मर जाना अफसोस की बात है, लेकिन अल्लाह की मर्ज़ी यही थी। इसकी मौत से मीरा जी अखलाक़ी नताइज अख्ज़ करके रूहानी मसाइल की तशरीह करते हैं। दूसरी नज़्म खुश नग़्ज़ है। ये सिर्फ बहत्तर अशार पर मुश्तमिल है। इसमें सवाल और जवाब का तरीक़ा इख्तियार किया गया है। खुश मुख्तलिफ़ रूहानी और मजहबी मसाइल पर सवालात करती है और मीरा जी इसका जवाब देते हैं, जैसे अक़ल और इश्क, करामात, मुराक़िबा, इरफ़ान रूह वग़ैरह। मीरा जी की नज़मों में मुख्तलिफ़ बोलियों जैसे बिर्ज भाषा, पंजाबी और मराठी के असरात मिलते हैं। शहादतुत तहक़ीक़ मीरान जी की एक तवील नज़्म है जो पाँच सौ तिरसठ अशार पर मुश्तमिल है। इस नज़्म में शरीयत और तरीक़त के मसाइल कुरान और हदीस के ज़रिए समझाए गए हैं। इसमें भी सवाल और जवाब का तरीक़ा अपनाया गया है। तालिब सवाल करता है, मुर्शिद जवाब देते हैं। इसमें भी शरीयत और तरीक़त के मसाइल पर रोशनी डाली गई है। इसमें तलक़ीन की गई है कि सोच समझ कर शरीयत और तरीक़त पर चलना चाहिए। जो ऐसा नहीं करते वो अपनी उम्र ज़ाया करते हैं। मग़ज़ मरग़ूब शम्सुल उश्शाक़ की चौथी और आखिरी नज़्म है। इसमें भी फ़लसफ़ियाना और सूफ़ियाना मसाइल पर रोशनी डाली गई है। मीरा जी की ज़ुबान मुश्किल है, इसको समझने में दिक्कत पेश आती है। उर्दू ज़ुबान की खिदमत मीरा जी और उनसे पहले और बाद के अदीबों ने जिस तरह की, उसकी वजाहत करते हुए जमील जालिबी लिखते हैं। यूँ मालूम होता है कि पहाड़ खोदा जा रहा है और हज़ार दुश्वारियों से रास्ता बनाया जा रहा है। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी मेहनत और सलाहियत से ज़ुबान के दरिया को बयान के रास्ते पर डाला। आज वो हमें मुश्किल, नामानूस और बेमायने नज़र आते हैं। अगर ये लोग उस दौर में ज़ुबान और बयान के नए नए तजुर्बे ना करते तो सरस्वती की तरह इस ज़ुबान का दरिया भी रास्ते ही में खुश्क हो जाता।
ये ज़ुबान के वो नमूने हैं जो नवीं सदी हिजरी की ज़ुबान पर ना सिर्फ रोशनी डालते हैं बल्कि नुक़ूश राह की हैसियत रखते हैं। हम इस सरमाए से मुख्तलिफ़ तहज़ीबी धारों और असरात का मुतालिया करते हैं और देखते हैं कि किस किस असर ने हमारी फ़िक्र, हमारे इज़हार को मुतासिर किया है और वो कौन से असरात थे जो उठे, बढ़े और ग़ालिब हो गए। जिस तरह किसी जहाज़ की परवाज़ को बहुत दूर तक देखने के लिए उसे मुसलसल टिकटिकी बांध कर देखना पड़ता है, उसी तरह उर्दू की रिवायत को दूर तक देखने और समझने के लिए इन लोगों की ज़ुबान व बयान की परवाज़ को भी मुसलसल देखने और समझने की ज़रूरत है। सैयद शाह अशरफ बियाबानी रिफ़ाई ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। उन्होंने नौसर हार के नाम से 1503 ईस्वी में एक मसनवी लिखी। इस मसनवी का नाम नौसर हार इसलिए रखा गया कि इसमें नौ बाब हैं जो हार की हैसियत रखते हैं। अदबी लिहाज से ये मसनवी बड़ी अहमियत रखती है। अशरफ ने फ़ख्रिया तौर पर कहा है कि इस मसनवी में उसने हीरे मोती जड़े हैं, उनको सोने के तार में पिरोया है, हर मिसरे में नगीने जड़े हुए हैं। सोने की ज्यों खूंटी घड़, हीरे मानिक मोती जड़, एक एक बोल मानिक मोल, सीम तराजू सीथी तोल, बंद पराई सोने तार, सची हुआ ओ नौसर हार, हर हर मिसरे बांधे लड़, रतन पदारक मानिक जड़, ऐ नौ बाबा नौसर हार, कीमत उसकी लाख हज़ार। मसनवी का मौजू वाक़ करबला यानी शहादत हुसैन है, जिसको हिंदवी ज़ुबान में लिखा गया है। हर बाब का उन्वान फ़ारसी में है। यह मसनवी शायद मजलिसों में सुनाने के लिए लिखी गई है। इसकी ज़ुबान बामुहावरा है। जो मुहावरे इस मसनवी में मिलते हैं वो आज भी हमारी ज़ुबान का जुज़ हैं, जैसे वक्त आना, मौत आना, उठ जाना, मर जाना, गम खाना, फ़िक्र तरद्दुद में मुब्तला होना, हाथ आना, हासिल होना, हाथ मलना, अफसोस करना, फल पाना, अच्छा नतीजा हासिल होना, आसमां टूट पड़ना, सख्त मुसीबत पड़ना, कौल करना, वादा करना वगैरह। अशरफ की इस मसनवी में रज़मिया अंदाज़ भी मिलता है। मैदान जंग का नक्शा भी उसने अच्छी तरह खींचा है। इसी तरह जज्बात और एहसासात की पेशकशी भी बहुत अच्छी है। ये मसनवी इस लिहाज से बड़ी अहमियत रखती है कि जब उर्दू ज़ुबान इब्तिदाई शक्ल में थी, इस ज़ुबान को उर्दू ही नहीं बल्कि दकनी के नाम से भी अभी पुकारा नहीं गया था। जमील जालिबी के कहने के मुताबिक मीराजी की तरह अशरफ भी अपनी ज़ुबान को हिंदवी कहता है। शाह बाजिन भी अपनी ज़ुबान को हिंदी या देहलवी कहते हैं। अभी इसके लिए गुजरी या दकनी का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं हुआ। तारीख़ अदब उर्दू सफ़ा एक सौ अठहत्तर। बहमनी दौर ने उर्दू की सबसे बड़ी खिदमत ये की कि इस ज़ुबान को दक्कन के चप्पे चप्पे तक पहुंचा दिया। बहमनी सल्तनत एक अजीम सल्तनत थी। जब ये टूटी तो पांच बड़ी बड़ी सल्तनतें वजूद में आईं। बहमनियों ने एक मुश्तरका ज़ुबान और एक मुश्तरका तहज़ीब आने वालों को दी, जिससे वो अपनी अलग शिनाख्त और पहचान बना सके।
बहमनी दौर ही में ज़ुबान व बयान को इतना निखार और संवार दिया गया था कि वो अदबी अगराज़ के लिए इस्तेमाल हो सके और इसमें हर किस्म के मौज़ूआत बयान हो सकें। बहमनी दौर के मुसन्निफ़ीन ने उर्दू ज़ुबान की खिदमत जिस तरह की है उस पर जमील जालिबी यूँ रोशनी डालते हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी सलाहियतों को उर्दू ज़ुबान के मिजाज ख़ून में शामिल करके उसे आगे बढ़ाया है। अगर ये लोग ऐसा ना करते और इस ज़ुबान को अपने अपने अंदाज़ में अपनी अपनी ज़रूरत के मुताबिक इस्तेमाल ना करते तो ये ज़ुबान वक्त की ख़बर में कभी की दफन हो चुकी होती। तवील नज़्म लिखना और वो भी ऐसे दौर में जब ख़ुद ज़ुबान व बयान हर सतह पर घुटनों पर चल रही थी, कोई आसान काम नहीं था। इन लोगों ने ज़ुबान को मुख्तलिफ़ मौज़ूआत से आशना करके उसे जल्द ही कहीं से कहीं पहुंचा दिया। क़दीम उर्दू मुसन्निफ़ीन का हम पर यही एहसान है। बहमनी अहद जब ख़त्म हुआ तो पांच सल्तनतों में बट गया, लेकिन बहमनी दौर ने ऐसी मजबूत लिसानी और तहज़ीबी रिवायत क़ायम की थी जिस पर ये तमाम रियासतें तादम आखिर चलती रहीं। इनमें से आदिल शाही और क़ुतुब शाही दौर अदबी लिहाज से भी पुरशिकोह और शानदार रहा है, जिस पर उर्दू ज़ुबान व अदब जितना भी फ़ख्र करे कम है। ये उर्दू अदब व तहज़ीब का भी सुनहरी दौर है। बहमनी दौर के दीगर शोरा में फ़िरोज़ बीदरी, लुत्फ़ी और मुश्ताक़ के नाम काबिल ज़िक्र हैं। फ़िरोज़ ने एक मसनवी प्रीतनामा के अलावा चंद गज़लें अपनी यादगार छोड़ी हैं। लुत्फ़ी और मुश्ताक़ की भी चंद गज़लें और क़साइद मिलते हैं। बहमनी दौर उर्दू अदब की तारीख़ में इसलिए अहमियत रखता है कि इसी अहद में दकनी ज़ुबान व अदब को ऐसी मुस्तहकम बुनियादें फ़राहम हो गई थीं जिसकी वजह से बाद में भी इन बुनियादों पर उर्दू शेर व अदब की शानदार इमारतें खड़ी की गईं। निज़ामत फ़ासिलाती तालीम मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के तालीमी प्रोग्राम में Bahmani Daur mein Urdu Adab मौजू पर सबक पेश किया गया। इस प्रोग्राम के बारे में आप अपनी राय इस पते पर रवाना कीजिए। निज़ामत फ़ासिलाती तालीम, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी, गच्चीबौली, हैदराबाद पाँच सिफ़र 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 तीन दो। अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।